Welcome to Study Channel, मेरा नाम है मुहम्मद कैसर Seated 2024 जुलाई के लिए आवेदन की परक्रिया चल रही है ज़्यादा समय बचा नहीं है, last date बिल्कुल नजदीक है 2 अप्रेल रात 12 बज़े तक आप आवेदन कर सकते हैं साथ जुलाई को एक्जाम होना है, पूरा फॉर्म कैसे भरना है, मैंने अलरड़ी वीडियो बना दिया है डिस्कुसन बॉक्स में लिंक है, एक बार देख लिजे और फॉर्म भर लिजे करना है, तो अपने डिडिल्स के साथ आप यहां पर लॉगिन होंगे, अब समस्या यह आ रही है कि लॉगिन करते समय सेशन टाइम आउट हो जाता है, या कई बार लॉगिन होने के बाद कोई भी डेटा आप फिल करते हैं, तो इस प्रकार का ही एरर मैसेज आ रहा है, या फिर जब आप new registration करते हैं, समिट करने पर ऐसा एरर आ रहा है, session time out और इस तरीके से लिकर आता है, click here to login again, your session is expired, तो यह दोस्तों जो समस्या है, यह server से समस्या आ रही है, अन्त समय में यह समस्या आती है वेबसाइट पर, तो आपको अभी थोड भर जाएगा, वेबसाइट चल जाएगी, यदि यह समस्या लगातार, एक दो दिन और रहा, तो फिर last date को निश्चित रूप से बढ़ाया जाएगा, आप लोग परिशान मत होए, बाकी आप कोशिश करते रहे है, जैसे वेबसाइट ठीक होगी, मैं अपने टेलेग्राम चैनल पर आपको बता दूँगा, तो आप तुरंधी फॉर्म भर लीजेगा, तो यदि आपने अभी दक टेलेग्राम चैनल को हमारे ज्वाइन नहीं किया है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कॉमेंट में लिंक है, एक बार क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, लब का ट्रिक भी मेरे पास है, मैं आपको बता दूँग कि यदि ये वाली समस्या आ रही है, तो आपको क्या करना है, देखिए, लॉग इन करते समय कभी भी, किसी भी स्टेश पर, यदि ये वाली दिक्कत आ रही हो, डुब्लिकेट सेसन का, ठीक है, टाइम आउट आ रहा है, तब तो वो सर्वर की दिक्कत है, लेकिन यदि डुब्लिकेट सेसन वाली प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, तो आप ध्यान रखिएगा कि आपको सिंपल अपने ब्राजर में जाकर अपने हिस्ट्री क्लियर कर देनी है, ये प्रॉब्लम तुरंत ही समाप्त हो जाएगा, ब इस्ट्रेशन का ही कोशिस करते हैं, तो इस प्रकार से एरर मैसेज आता है, डुब्लिकेट सेसन का, ये हमेशा से आता है, ये कोई नई चीज नहीं है, तो आपको सिंपली अपने हिस्ट्री को क्लेर कर देना है, दुबारा से आप लॉगिन करेंगे, तो आपका फॉर्म ख क्लिक करके, यदि आप कुछ भी चेंज करना चाहते हैं, या अभी आपके फॉर्म में कुछ इस्टेप बचे हुए हैं, तो यदि आप उसको फिल करने की कोशिश करते हैं, तब समस्या आ रही है, मैं यहाँ पर किसी भी ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, जैसे मालने जी बात आप समझिएगा, और मालिजे मैंने यहाँ से विंडो को सिंपल क्लोज कर दिया, ठीक है, अब मैं फिर से एपलाई पर क्लिक करता हूँ, दुबारा से लॉग इन होने के लिए, तो अब देखिए क्या प्रॉब्लम आएगी, देखिए यहाँ पर डुब्लिकेट से सन आगया, चुकि अभी मैंने तुरंथी लॉग इन किया था, दुबारा से लॉग इन करने कोशी करेंगे, तो यह डुब्लिकेट से सन आएगा, यह अब आप जितनी बार करेंगे, यही प्रॉब्लम आता रहेगा, देखिए मैं आपके सामने कर रहा हूँ, ठीक है, अप्ला पर क्लिक करता हूँ, तो यह तुरंट लॉग इन वाला ओप्शन या निव रेजिस्टेशन का उप्शन आ जाएगा, तो डुब्लिकेट से सन के लिए, तो मैंने बता दिया, हिस्ट्री क्लिर करिए, लेकिन अन्य जो प्रॉब्लम है, जो सर्वर से आ रहे हूँ, उसके ल नहीं चल रहा है मुझसे, तो फिर यदि आपके पास नॉर्मल कनेक्शन होगा, तो बताए कैसे चलेगा, ठीक है, यह लाइफ देखिए, दस बच के 19 मिनट हो रहा है, और मैं आपके सामने अपना कनेक्शन चेक करवा रहा हूँ कि स्पीड कितनी आ रही है, ठीक है, और द यह देखिए, फाइनल कितना आया, 308 Mbps, उसके बाद इस अपसाइट नहीं चल रही है, तो बिल्कुल आपके मोबाइल में या आप से कोई दिक्कत नहीं है, यह सरवर की समस्या है, बात क्लिर हो गई होगी आपको, इसके लावा कोई भी डाउट हो, तो लिखिए कॉमें आपके सब्सक्राइब का जवाफ दे दिया जाएगा, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना है और जुड़े रहें, थैंक्स फॉर वाचिंग